नमस्कार दोस्तों, how to check ITR refund status. आज की ये वीडियो आपके साथ रिफंड के विषय पर एक डिस्कशन है कि अगर आपने अपनी आईटीआर भर दी और उसके बाद आप रिफंड की प्रतीक्षा में हैं तो ये रिफंड आपको कैसे जारी होता है, यदि आपका रिफंड किसी प्रकार से अटक जाता है तो वो रिफंड आप कैसे रिलीज करा सकते हैं, इस प्रकार के कुछ प्रश्नों का उत्तर डिटेल में लेकर के सर आपके सामने आ रहा हूं। तो मेरा सबसे पहला प्रश्न है दोस्तों, when an assessee is entitled to refund. बोले भाटिया जी बहुत सिंपल सी बात है, अगर मेरा total tax paid including advance tax, TDS, TCS, self assessment tax मेरी फाइनल टैक्स लायबिलिटी से ज्यादा है तो मैं प्राइमा फेसाई रिफंड क्लेम करने का हकदार हूं। अब कई बार क्या होता है दोस्तों, आपका रिफंड रोक लिया जाता है। क्यों रोक लिया जाता है, जरा इस बात को समझिएगा। When a demand is due against the assessee in a preceding year due to assessment order, यानी आपको इसके प्रति भी सतर्क रहना है कि कहीं मैं तो इस साल अपनी रिटर्न भर करके रिफंड क्लेम कर रहा हूं और मैं इस प्रतीक्षा में हूं कि मुझे रिफंड आएगा, लेकिन कहीं डिपार्टमेंट ने किसी पिछले ईयर में मेरे पर डिमांड तो नहीं क्रिएट कर रखी जिसकी वजह से मेरा रिफंड रोक लिया गया हो। तो ये भी आपको ऑनलाइन चेक करना चाहिए। अब सर दोस्तों मैं मूल मुद्दे पर आता हूं, how to check ITR refund through income tax login. कि आप इनकम टैक्स लॉगिन पे जाकर के अपने रिफंड का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो आपको वो रिफंड का स्टेटस कैसे चेक करना है सर, कि मैं मान लेता हूं आपने अपना लॉगिन कर लिया, अब आप my account option में जाइए और व्यू रिटर्न फॉर्म्स जो आपने ऑलरेडी रिटर्न फॉर्म कर रखे हैं, व्यू ई फाइल रिटर्न या फॉर्म ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ये ऑप्शन क्लिक करेंगे सर, आपके पैन नंबर के साथ आपको बोलेगा जी एक अप्रोप्रिएट ऑप्शन सेलेक्ट करिए, तो आपको उन सिलेक्शन में से अपनी इनकम टैक्स रिटर्न के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब जो ही सर आप इनकम टैक्स रिटर्न्स के इस पर्टिकुलर फॉर्मेट को सिलेक्ट करते हैं तो अब आपको इनकम टैक्स रिटर्न में आपकी बहुत सारी जो भी रिटर्न्स आपने फाइल की हैं वो सब दिखेंगी। उनमें से क्योंकि आप नेचुरली लेटेस्ट ईयर की रिटर्न चेक करना चाहते हैं तो आपके पैन के आगे वो असेसमेंट ईयर से for example recent year 2021 assessment year दिखेगा। आपने कौन सी आईटीआर फॉर्म फाइल करी, आपका क्या एक्नॉलेजमेंट नंबर था, ये दिखेगा। अब ये एक्टिविटी स्टेटस को सर बड़े ध्यान से समझिएगा, ये एक प्रोसेस है, जैसे डिपार्टमेंट आपकी रिटर्न को आगे लेके बढ़ता जाएगा आपको बता देगा। इस असेसी के केस में जिनका मैंने यहां ब्यौरा लिया, 24 नवंबर 2020 को उन महाशय ने अपनी रिटर्न भरी।
उस रिटर्न को उन्होंने सेम डे पर सर वेरीफाई करा लिया। इसके बाद 7 दिसंबर को डिपार्टमेंट ने उनकी रिटर्न को आगे प्रोग्रेस में लेकर के चला और फिर फाइनली 8 दिसंबर को डिपार्टमेंट ने उनके ऊपर एक सेक्शन 143(1 का इंटीमेशन जारी किया और यहां आ गई सर कि असेसी को एसएमएस भी कर दिया कि साहब आपकी रिटर्न हमने प्रोसेस कर दी, और उसी दिन असेसी को मेल भी भेज दिया कि भाई ये आपकी एक इंटीमेशन हमने जनरेट कर दी। कौन से मेल आईडी पर भेजा वो भी डिपार्टमेंट बता देगा। फिर ये भी लिख दिया वहां पर डिपार्टमेंट ने कि आपका जो रिफंड स्टेटस है वो टिन डैश एनएसडीएल की वेबसाइट पर आपको दिखा देंगे। 8 दिसंबर को डिपार्टमेंट ने फर्दर बोला कि साहब हमने जो आपकी आईटीआर प्रोसेसिंग कंप्लीट कर ली उसमें हमने रिफंड का अमाउंट तय कर लिया, आपका रिफंड प्रिंसिपल अमाउंट यानी आपको 30,060 का सर रिफंड बनता है, इतना आपका इंटरेस्ट बनता है, टोटल आपका 31,410 रुपए का रिफंड बनता है। ये रिफंड आपको एक एक स्टेप में दिखता जाएगा कि अच्छा साहब मेरा रिफंड का स्टेटस यहां तक आ गया। अब 9 दिसंबर को डिपार्टमेंट ने बोल दिया जी रिफंड हैज बीन पेड, यानी Income Tax Department की ओर से रिफंड फाइनली 9 तारीख को पेड भी हो गया। अब देखिए मोड ऑफ पेमेंट, कैसे पेमेंट किया, ईसीएस मोड यानी डायरेक्ट क्रेडिट। कितना अमाउंट पे किया, 31,410, और किस दिन क्रेडिट हो गई, 9 दिसंबर 2020 को डिपार्टमेंट की ओर से यहां पर क्रेडिट हो गया। इस प्रकार सर आप अपने रिफंड का स्टेटस ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। अब कई बार क्या होता है दोस्तों, हमें ये डाउट होता है कि रिफंड डिपार्टमेंट ने प्रोसेस करना तो बता दिया, लेकिन रिफंड मेरे खाते में आया या नहीं आया। अगर वो चीज आप चेक करना चाहते हैं तो जैसा मैंने पहले बोला सर, आपको इस लिंक पर tin dot tin dot N S D L dot com, यहां पर रिफंड स्टेटस का ये पर्टिकुलर स्पेसिफिक बना हुआ है एक पर्टिकुलर कनेक्शन, आपको यहां क्लिक करना है। जैसे ही आप दोस्तों यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक विंडो खुल जाएगी। इस विंडो में सर इस प्रकार से वो लिख करके चलते हैं कि हाँ साहब आपके रिफंड बैंकर के बारे में हम ये चीज बता रहे हैं कि refunds are being sent in following two modes, RTGS mode या एनईसीएस मोड या पेपर चेक के थ्रू भी रिफंड। हालांकि मेरा अनुभव ये है कि आजकल डिपार्टमेंट सीधे इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम के थ्रू ही, जब तक कोई बहुत बड़ा रिफंड ना हो, सीधे असेसी के खाते में रिफंड देते हैं। साथ ही डिपार्टमेंट ये भी कह रहा है यहां पर टिन एनएसडीएल की साइट पर कि रिफंड जो पेड आपको किया है सर उसका स्टेटस आपके 26 एएस के अंदर भी आप चेक कर सकते हैं। फाइनली यहां पर नीचे आपको अपना पैन नंबर देने का ऑप्शन दिया जाएगा टिन डैश एनएसडीएल की साइट पर। वहां आप अपना असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करिए। मान लीजिए सर आपने असेसमेंट ईयर 2021-2022, ठीक है, या 2020-2021 सेलेक्ट किया। यहां आपको अपना कैप्चा कोड देना है और आपने प्रोसीड पर जाकर के क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे।
अब आपका status of income tax refund दिखा देगा कि देखिए ये आपका पैन है, ये असेसमेंट ईयर 2020-21 है, ठीक है। आपके केस में जो ईसीएस है, जिन असेसी का मैंने यहां रेफरेंस लिया, डिपार्टमेंट कह रहा है जी इस रेफरेंस नंबर से हमने आपके खाते में डायरेक्ट रिफंड क्रेडिट कर दिया है। देखिए लिखा है refund is already credited to your bank, please contact your bank, please contact your bank, ठीक है। अकाउंट नंबर कौन सा है पूरा नहीं दिखते, एक लास्ट के 3 या 4 डिजिट आपको बताएंगे, और किस दिन क्रेडिट हुआ सर वो भी डिपार्टमेंट ने बता दिया। जब आपने ये स्टेटस किसी भी असेसमेंट ईयर के लिए चेक कर लिया और अगर कुछ गड़बड़ होगी तो यहां पर बता दिया जाएगा कि मान लीजिए रिफंड लौट गया, क्या हुआ। तो ये आपके लिए एज एन असेसी जानना जरूरी है सर कि इस प्रकार आप अपने रिफंड का स्टेटस ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों यहां देखिएगा, मैंने स्पेसिफिकली लिखा है reasons for failure of refund credit, कि कभी-कभी रिफंड की क्रेडिट नहीं होती, इसके रीजंस क्या हो सकते हैं। मान लीजिए आपके आईटीआर में आपकी बैंक डिटेल्स प्रॉपर नहीं गई, या आपका जो बैंक है वहां पर आपकी केवाईसी पेंडिंग चल रही है अभी तक, या आपका बैंक डिटेल्स का वैलिडेशन Income Tax Department मांग रहा है अपनी साइट पर और वो वैलिडेशन पेंडिंग है। मेरा मुख्य ध्यान जो अब जाएगा वो जाएगा सर बैंक डिटेल्स का वैलिडेशन कैसे कराना है, मैं आगे आपको उसी पॉइंट पर डिस्कस करता हूं। अब दोस्तों यहां पर देखिएगा, अगर आपको यह चेक करना है कि मेरा क्या bank account income tax department की साइट पर प्री वैलिडेटेड है या नहीं है, तो आप जैसे ही लॉगिन करेंगे एक ऑप्शन आता है सर प्रोफाइल सेटिंग का। प्रोफाइल सेटिंग के ऑप्शन में आपके पास में 1 2 3 4 5 छठा ऑप्शन है prevalidate your bank account. आप pre validate your bank account पर सिलेक्ट करेंगे। जब आपने इसे सिलेक्ट किया यानी यहां पर क्लिक किया तो आपको एक अगली विंडो मिलेगी जिसमें प्री वैलिडेटेड बैंक की डिटेल्स आएंगी कि अच्छा साहब आपका ये पर्टिकुलर अकाउंट नंबर हमने ऑलरेडी प्री वैलिडेट कर रखा है, ये इस पर्टिकुलर आईएफएससी कोड के साथ में चल रहा है, स्टेटस वैलिडेटेड। अगर इनवैलिडेटेड स्टेटस आ रहा है यानी गड़बड़ हुई है तो आप नया बैंक अकाउंट भी यहां पर ऑलरेडी जोड़ सकते हैं, ये भी एक ऑप्शन है। साथ ही दोस्तों मान लीजिए अगर आपका पहले से कोई बैंक अकाउंट प्री वैलिडेटेड नहीं है तो अब आप अपना प्री वैलिडेट कर सकते हैं एक स्पेसिफिक बैंक अकाउंट। उसके लिए क्या करना है, पैन अकाउंट अपने आप अपीयर होगा, नेम आपका अपने आप अपीयर होगा, आपको अपना सही बैंक खाता यहां दर्ज कराना है। ये करंट अकाउंट है, सेविंग बैंक अकाउंट है, वो डालना है, आपको आईएफएससी कोड डालना है, अपने आप बैंक नेम और बैंक ब्रांच ये पकड़ लेगा। आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी क्या है सर वो बता देगा। आपको फाइनली प्री वैलिडेट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्री वैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो डिपार्टमेंट आपको मैसेज देगा, साइट ये मैसेज देगी कि हाँ साहब हमने आपकी रिक्वेस्ट स्वीकार कर ली है। और जब ये रिक्वेस्ट आपकी स्वीकार हो जाएगी तो फाइनली अगर उन्होंने आपका अकाउंट वैलिडेट कर दिया है तो वो बाद में आपको प्री वैलिडेटेड बैंक डिटेल्स में फाइनल डिटेल्स दिख जाएगी।
एक चीज और दोस्तों जो आपकी नॉलेज में लाना चाहता हूं, कई बार Income Tax Department ने रिफंड भेजा लेकिन रिफंड फेलियर हो जाता है। जैसे मैंने अभी आपको बोला कि आपकी बैंक डिटेल्स वैलिडेटेड नहीं है या इनवैलिड है और अब आपने बैंक डिटेल्स वैलिडेट करी, इधर आपका रिफंड का फेलियर, आपको जो मैंने ओरिजिनल फर्स्ट टाइम स्क्रीन दिखाया था वहां लिखा आएगा कि रिफंड फेल। तो अब आपको रिफंड री इशू रिक्वेस्ट ऑनलाइन लगानी है। तो भारत सरकार क्या बोलती है कि उसका प्रोसेस क्या है, log on to e filing portal W W W dot income tax India dot G O V dot in. वहां आप माई अकाउंट में जाकर सर्विस रिक्वेस्ट पर जाएं, वहां रिक्वेस्ट टाइप पे जाकर के न्यू रिक्वेस्ट लगाएं, रिक्वेस्ट कैटेगरी में आप रिफंड री इशू क्लिक करें और वहां पर आप सबमिट कर दीजिए। केवल आपको इतना सा ही काम करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो जो आपका प्री वैलिडेटेड बैंक डिटेल्स है सर, उसके अंदर आपका अपने आप वो वाला रिफंड आएगा। देखिए इन्होंने लिखा details such as PAN, return type, assessment year, acknowledgement number, communication reference number, reason for failure etcetera will be displayed. जैसे ही आप सबमिट करेंगे, ठीक है, रिस्पॉन्स कॉलम में आप लिख दीजिए कि साहब मेरी बैंक डिटेल्स गलत थी। All the pre validated bank with the status validated, ठीक है, will be displayed. आप उसमें से अपना रिलेवेंट अकाउंट सेलेक्ट करेंगे and that is how your particular refund will be reprocessed. So ये एक रीप्रोसेसिंग ऑफ रिफंड कराने का तरीका अगर आपका रिफंड अटका हुआ है तो आप अडॉप्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं रिफंड के प्रोसेसिंग से रिलेटेड ये पर्टिकुलर वीडियो आपको आपके रिफंड का स्टेटस जानने एवं अगर आपका रिफंड किसी वजह से अटक रहा है तो उसको स्मूथली डिपार्टमेंट से निकालने में निश्चित रूप से हेल्पफुल रहेगी। मुझे सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।